हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने परिवार career update by engineer में। मैं हूं रंजन राज। उम्मीद करता हूं आप सब बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे, बेहतरीन तरीके से अपनी बेहतरीन तरीके से जो है अपनी तैयारी को कर रहे होंगे। तो सभी बच्चों का, सभी दोस्तों का स्वागत है आज की क्लास में। सभी बच्चे एक बार हमारे साथ जुड़ जाएंगे और उसके बाद हम लोग अपनी क्लास को शुरू कर रहे होंगे। ठीक है भाई, चलिए, जैसा कि आपको पता है महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला हमारी चल रही है, उसी के अंतर्गत हमारा ये नौवां क्लास है दोस्त। इसके पहले हमारे आठ क्लासेस हो चुके हैं। अगर आपने प्रीवियस क्लासेस नहीं देखे हैं तो जाके प्लेलिस्ट चेक करिएगा, वहां पर रेलवे एएलपी फिटर एमसीक्यू इस नाम से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा। तो उस प्लेलिस्ट में से आप जो भी प्रीवियस क्लासेस हैं आप उसको देख सकते हैं। ढेर सारे बच्चे हमारे साथ जुड़ चुके हैं। ठीक है, चलिए अब आइए शुरू करते हैं हम लोग अपनी क्लास को। उसके पहले दोस्तों मैं बता दूं कि क्या है, हमारा जो थियरी का क्लास है वो आपका शुरू हो चुका है। कहां पर चलता है दोस्त? हमारे एप्लीकेशन पर। एप्लीकेशन पर एप्लीकेशन हमारा कौन सा है? एप्लीकेशन हमारा दोस्त है career update by engineer. ठीक है, एप्लीकेशन हमारा है career update by engineer, यानी कि जो आपके चैनल का नाम है वही आपके एप्लीकेशन का भी नाम है। इस एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और जो यहाँ पर चैटिंग जहां पर आप करते हो वहां पर भी आपको इसका लिंक जो है मिल जाएगा। ठीक है भाई, तो यहां से आप क्या कर सकते हो, यहां से एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो और जो है क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हो। ज्यादा दिन अभी नहीं हुआ क्लासेस को शुरू हुए, छह फरवरी से ही हमारी क्लासेस शुरू हुई हैं और जो क्लासेस हो चुकी हैं वो भी आपको क्या होंगी, रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएंगी और बाकी क्लासेस जो लाइव चलती हैं उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है दोस्त, चलिए अब बढ़ते हैं पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न आपसे क्या पूछा भाई कि हाइड्रोलिक एवं न्यूमेटिक, हाइड्रोलिक एवं न्यूमेटिक परिपथ के में प्रतीक जी यानी कि सिंबल जी का प्रयोग किस लिए होता है। यानी कि कोई आप हाइड्रोलिक मशीन उपयोग कर रहे हो, कोई आप न्यूमेटिक मशीन उपयोग कर रहे हो, तो उसमें जी का मतलब क्या होता है। वैसे तो जी के कई मतलब हो सकते हैं, लेकिन अगर ऑप्शन के हिसाब से यहां पर देखें तो भाई जी का मतलब किससे है, गेज से है। यानी कि प्रेशर मेजरिंग जो गेज होती है उसको हम लोग किससे प्रदर्शित करते हैं दोस्त, जी से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, किससे प्रदर्शित करते हैं, जी से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है भाई, चलो सभी को दोस्त जय श्री राम, सभी को गुड इवनिंग। इधर प्रश्नों पर ध्यान देंगे भैया।
निरीक्षण कमरे में गेजों को किस मानक ताप में सुरक्षित रखते हैं? यानी कि जो आपकी इंस्पेक्शन गेज होती है, पहली बात तो ये कि इंस्पेक्शन गेज किस टेम्परेचर पर सही तरीके से काम करती है, और जैसे कि यहाँ पर पूछा गया है सुरक्षित रखते हैं गेजों को, यानी कि in which standard temperature are the gauges kept safe in inspection room. तो आपका 10 डिग्री दिया है, 20 डिग्री दिया है, 10 फारेनहाइट दिया है और 30 डिग्री फारेनहाइट दिया है। तो बताइए भाई इसका जो उत्तर है वो क्या हो जाएगा। ठीक है, चलिए, और जो मटेरियल है, मटेरियल है ये भी गेज का आप जो है बता दीजिए। ठीक है दोस्त, तो क्या हो जाएगा? ठीक है, सभी का उत्तर लगभग सही है। दो नंबर प्रश्न का उत्तर बी हो जाएगा, 20 डिग्री सेंटीग्रेड। योगी योगेश, संजय, राजशिवा, जन्मेश वर्मा, सभी का उत्तर क्या है दोस्त? सही है। अब देखिए यहाँ पर मटेरियल होता है, देखो एच सी एस की भी बनी हो सकती है, क्रोमियम स्टील की भी बनी हो सकती है, क्रोमियम स्टील, और किसकी बनी हो सकती है भाई? और बनी हो सकती है ये वेनेडियम स्टील की। किसकी? ये बनी हो सकती है आपकी वेनेडियम स्टील की। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा, माइक्रोमीटर में शून्य त्रुटि का जो अर्थ है वो क्या होता है? यानी कि माइक्रोमीटर में अगर हम लोग बात करें जीरो एरर की दोस्त, तो जीरो एरर से आप क्या समझते हो? जो जीरो एरर है उसका मतलब क्या होता है? तो आइए माइक्रोमीटर के बारे में हम लोग कुछ समझ लेते हैं। दोस्त देखो, जैसे कि माइक्रोमीटर का एक सिंपल संरचना मैं बताऊं, जहां से आप क्या कर सकते हो, जहां से आप इसकी जीरो एरर को पकड़ सकते हो, वो कैसी होती है दोस्त? कुछ इस तरीके से होती है। ठीक है, ये क्या होती है? कुछ इस तरीके से होती है। जिन बच्चों ने आज क्लास देखी होगी, ठीक है, हमारे बैच में, उनको सारी जानकारी होगी और यहाँ पर वो अपना उत्तर लिखना शुरू कर देंगे। देखिए ये वाला जो पार्ट होता है हमारा माइक्रोमीटर का, इसे हम लोग क्या बोलते हैं दोस्त? इसे हम लोग स्लीव या बैरल बोलते हैं। ठीक है, और ये वाला जो पूरा पार्ट होता है इसे हम लोग क्या बोलते हैं? इसे हम लोग बोलते हैं थिम्बल। ठीक है, स्लीव पर हमारा क्या होता है, जो मेन स्केल है वो आपका होता है, यानी कि किस पर होता है, मिलीमीटर में जो इस पर खाने हैं वो आपके बने होते हैं। जबकि जो आपका थिम्बल होता है इस पर क्या बना होता है भाई, इस पर आपका सर्कुलर स्केल क्या होता है, बना होता है। इस पर आपका क्या होता है, सर्कुलर स्केल आपका बना होता है। तो अब देखो सबसे पहले इसका जो लीस्ट काउंट है, जहां से प्रश्न पूछा जाता है वो भी देख लेते हैं। जो माइक्रोमीटर का लीस्ट काउंट होता है वो कितना होता है, 0.01 mm होता है। और जो ब्रिटिश सिस्टम है, ब्रिटिश सिस्टम में इसका लीस्ट काउंट कितना होता है, 0.001 इंच होता है।
अब देखिए अगर बात करें कि जो एरर है वो क्या होती है, क्योंकि एरर से प्रश्न पूछा है, एरर से प्रश्न पूछा है यानी कि त्रुटि से प्रश्न पूछा है, तो एरर क्या होती है दोस्त? देखो अगर आप इसका जो इस इधर एनविल लगा होता है, इधर ये आपका स्पिंडल होता है, ठीक है। अगर आप एनविल और स्पिंडल को, एनविल और स्पिंडल को आपस में मिलाओ इस तरीके से, मैं रफ फिगर बना रहा हूं इस वजह से ऐसा बन रहा है, एनविल और स्पिंडल को आपस में इस तरीके से मिलाओ और जो यहाँ पर क्या हो, सर्कुलर स्केल का जीरो हो, वो क्या हो दोस्त, एकदम डेटम लाइन के सीध में हो, डेटम लाइन के सीध में हो। इसका मतलब क्या है कि जो हमारा माइक्रोमीटर है उसमें कोई त्रुटि नहीं है। लेकिन अगर क्या हो, यही जीरो या तो पीछे हो जाए, अलग कलर से कर लो इसको, यही जीरो या तो क्या हो जाए दोस्त, पीछे हो जाए, या यही जीरो क्या हो जाए, आगे हो जाए। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब हमारी माइक्रोमीटर में त्रुटि है, यानी कि एरर है। तो इसमें एरर दो प्रकार की होती है, या तो जीरे जीरो क्या होगा, पीछे होगा, या तो जीरे जीरो क्या होगा, आगे होगा। तो इसी आधार पर दो तरह की एरर, एक होती है आपकी पॉजिटिव, प्लस मतलब पॉजिटिव एरर, ठीक है, प्लस मतलब क्या हो गया दोस्त, प्लस मतलब हो गया आपका पॉजिटिव एरर, और माइनस मतलब क्या हो गया, निगेटिव एरर। यहां पे क्या होता है, निगेटिव एरर। अब आप अब आप कहोगे कि सर क्या होगा, यानी कि जीरो पीछे होगा तब हमारी कौन सी एरर होगी। तो जब आपका यहां पे लिख लो पॉजिटिव एरर में क्या होता है, पॉजिटिव एरर में आपका जो जीरो होता है, जो जीरो होता है किसका, जीरो होता है सर्कुलर स्केल का, जीरो जो होता है वो डेटम लाइन से क्या होता है दोस्त, डेटम लाइन से क्या होता है, डेटम लाइन से पीछे होता है, ठीक है। और जो इसमें वस्तु का साइज बताएगा, अगर मान के चलो किसी माइक्रोमीटर में पॉजिटिव जीरो एरर है तो जो वस्तु का वो साइज बताएगा वो क्या बताएगा दोस्त, ज्यादा बताएगा। निगेटिव एरर में क्या होता है, जो जीरो होता है, किसका जीरो, सर्कुलर स्केल का जीरो, वो क्या होता है दोस्त, वो डेटम लाइन के आगे होता है, डेटम लाइन के आगे होता है। और इसमें अगर मान के चलो किसी माइक्रोमीटर में क्या है, निगेटिव एरर है, निगेटिव जीरो एरर है, तो वो क्या करता है, वस्तु का साइज क्या करता है दोस्त, कम बताता है। अब ध्यान से समझो, जब पॉजिटिव एरर है, वस्तु का साइज उसने क्या बताया, ज्यादा, तो अगर वस्तु का साइज उसने ज्यादा बताया तो सही रीडिंग लेने के लिए या करेक्ट रीडिंग लेने के लिए या जो वस्तु है उसका करेक्ट साइज निकालने के लिए आपको पॉजिटिव एरर को क्या करना पड़ेगा दोस्त, घटाना पड़ेगा। तो यही आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि अगर किसी माइक्रोमीटर में पॉजिटिव एरर है और सही रीडिंग निकालनी है तो पॉजिटिव एरर को क्या कर दो, जो भी आपकी ऑब्जर्व्ड रीडिंग है या प्रेक्षित माप है उसमें से क्या कर दो, घटा दो।
और जबकि निगेटिव जो एरर होती है उस क्या होती है, हमेशा कम साइज बताती है। तो सही रीडिंग निकालने के लिए निगेटिव एरर को क्या कर दो, जो भी आपकी ऑब्जर्व रीडिंग है या प्रेक्षित माप है उसमें आप क्या कर देते हो, ऐड कर देते हो। बहुत ही महत्व महत्वपूर्ण प्रश्न, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्त यहां से बनते हैं, तो इसको क्या रखना, याद रखना, ठीक है भाई। चलिए अब आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपसे पूछा है कि कई बार कई बार माप लेने वाले उपकरण के मापने वाले फेस पर धूल धूल मिट्टी इत्यादि जमा हो जाती है। यदि उसे बिना साफ किए माप लेंगे तो माप में जो त्रुटि होगी उस त्रुटि को हम लोग क्या कहते हैं? यानी कि many times dust dirt dust dirt etc accumulates on the measuring face of the measuring device. If it is measured without cleaning it, then there will be an error in the measurement. This error is called. तो देखो संपर्क के कारण क्या हो रही है, संपर्क के कारण, कांटेक्ट के कारण, कांटेक्ट जो आपस में हो रहा है उसको आपने क्लीन नहीं किया है, उसके कारण ये एरर हो रही है। तो वैसी एरर को हम लोग क्या कहते हैं दोस्त, संपर्क त्रुटि या कांटेक्ट एरर कहते हैं, ठीक है भाई। चलिए सभी का उत्तर दोस्त यहाँ पर क्या आ रहा है, सही आ रहा है। सर्जुन कुमार का उत्तर यहाँ पर क्या है दोस्त, गलत है, गलत है। लचीला संचरित त्रुटि यानी कि फ्लेक्सिबल ट्रांसमिटेड एरर आपकी नहीं होगी। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि माइक्रोमीटर के स्पिंडल में जो थ्रेड कटी होती है वो कैसी होती है? डबल स्टार्ट होती है, ट्रिपल स्टार्ट होती है, स्क्वायर थ्रेड होती है या सिंगल स्टार्ट थ्रेड होती है? बताओ भाई, ये भी पूछे जाने वाला प्रश्न है, ठीक है। चलिए चलिए, और दोस्त एक काम किया करो, प्रश्न का उत्तर देते समय यार प्रश्न का नंबर भी लिख दिया करो ताकि पता चले कि आप कौन से प्रश्न का उत्तर जो है दे रहे हो, ठीक है दोस्त। चलिए, तो इसमें कौन सी थ्रेड होती है, कौन सी जो है चूड़ी होती है, कौन सी थ्रेड होती है, तो आप कहोगे सिंगल स्टार्ट थ्रेड। क्या होती है दोस्त? सिंगल स्टार्ट थ्रेड, ठीक है। चलिए आगे बढ़ा जाए अगले प्रश्न की तरफ, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न बताओ क्या है। सबसे पहले इससे जो है, इससे जो है कुछ फैक्ट्स को समझो। सबसे पहले देखो क्या है कि थ्रेड का एक नॉर्मल जो है डायग्राम मैं आपको बना देता हूं। ऐसे देखो कुछ थ्रेड ऐसी होती है, कुछ ज्यादा ही नॉर्मल बन गया, थोड़ा सही से बना देता हूं, ठीक है।
देखो आपकी जो थ्रेड है वो इस तरीके से होती है दोस्त, दोनों तरफ इस तरीके से। तो क्रेस्ट से क्रेस्ट तक की दूरी या रूट से रूट तक की दूरी क्या कहलाती है, पिच कहलाती है। ठीक है, क्रेस्ट से क्रेस्ट तक की दूरी या रूट से रूट तक की दूरी क्या कहलाती है, पिच कहलाती है। अब ध्यान से समझो, जब आपका लीड क्या होता है भाई, लीड देखो, जब आप क्या करते हो किसी बोल्ट को लिख लो, यहीं पे हेडिंग डाल लो लीड। लीड क्या होती है तो आप लिखो किसी बोल्ट को, किसी बोल्ट को क्या करता है दोस्त, किसी बोल्ट को नट के अंदर, नट के अंदर एक पूरा चक्कर घुमाने पर, नट के अंदर एक पूरा चक्कर क्या करने पर, एक पूरा चक्कर घुमाने पर वह क्या करता है, वह जितनी एक्सियल दूरी क्या करता है, जितनी एक्सियल दूरी यानी कि अक्षीय दूरी, जितनी एक्सियल दूरी क्या करता है, तय करता है, वही उसकी क्या कहलाती है, तय करता है, वही उसकी क्या कहलाती है, लीड कहलाती है। वही उसकी क्या होती है भाई, लीड होती है। और लीड क्या होती है, लीड अगर आपकी किसके बराबर हो जाए, पिच के बराबर, तो ऐसी थ्रेड को हम लोग क्या कहते हैं भाई, ऐसी थ्रेड को हम लोग कहते हैं सिंगल स्टार्ट थ्रेड। ऐसी थ्रेड को हम लोग क्या कहते हैं, single start thread, single start thread. अगर बताओ L इक्वल टू आपका क्या हो जाए भाई, अगर L इक्वल टू आपका क्या हो जाए, 2P के बराबर हो जाए, L इक्वल टू आपका क्या हो जाए, 2P के बराबर हो जाए, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, डबल स्टार्ट थ्रेड। क्या बोलेंगे, double start thread. L equal to आपका किसके बराबर हो जाए, 3P के बराबर, तो इसको क्या बोलेंगे, ट्रिपल स्टार थ्रेड। और L इक्वल टू क्या हो जाए, अगर n यहाँ पे हो जाए, n की जगह मतलब आप कोई भी संख्या रख सकते हो, तो इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे हम लोग मल्टी स्टार्ट थ्रेड। क्या बोलेंगे दोस्त, मल्टी स्टार्ट थ्रेड इसको हम लोग बोलेंगे। ठीक है, और मल्टी पूछा जाता है कि अगर मल्टी स्टार थ्रेड का जो उपयोग है, मल्टी स्टार थ्रेड का यूज है, वो क्यों किया जाता है, तो आप कहोगे तेजी तेजी से कोई ऑपरेशन करने के लिए, यानी कि जैसे कि वाल्व में, वाल्व में क्या होती है, मल्टी स्टार थ्रेड। आप एक ही चक्कर घुमाते हो तो क्या होता है, 3 4 5 6 जो भी उस पर सेटिंग है उस पिच के बराबर वो दूरी तय करता है, उस पिच के बराबर वो एक्सियल मोमेंट करता है। तो क्या हो, क्या कहो, कह सकते हो आप, तीव्र ऑपरेशन के लिए, तीव्र यानी कि तेज, तेजी से आपको कोई वाल्व खोलना है, बंद करना, जहां पर भी इस तरह के ऑपरेशन होते हैं, यानी कि तेजी से ऑपरेशन करने के लिए, तीव्र ऑपरे-, तीव्र ऑपरेशन के लिए। ठीक है, ये भी प्रश्न जो है आपका पूछा गया है भाई। ठीक है, ये भी प्रश्न आपका पूछा गया है।
चल चलो भैया, मैं यूपी से हूं, यूपी, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपसे पूछा है कि वर्नियर कैलिपर निम्नलिखित में से किस धातु का बनाया जाता है भाई बताओ। फोर्ज स्टील का नहीं, कास्ट स्टील का नहीं, किसका बनाया जाता है? स्टेनलेस स्टील का, या इसी में आप लिख सकते हो hard stainless steel, hard stainless steel. और किसका बनाया जा सकता है बताओ, और किसका बनाया जा सकता है? मैंने आपको बताया है कि हार्ड स्टेनलेस स्टील का तो बना होगा, एक मटेरियल और होता है भाई, ठीक है, अगर किसी को पता है तो बताइए। अगला प्रश्न आपसे पूछा है कि एच ए जेड का क्या मतलब है। जो आपका एच ए जेड है इसका क्या मतलब है भैया? कुल मिला के आपसे ये क्या पूछ रहा है, फुल फॉर्म पूछ रहा है, ठीक है। स्टेनलेस इनवार स्टील सही है यार, इनवार, लेकिन एक, एक और होता है, ठीक है। ये देखो एक क्या होता है, क्रोमियम स्टील से भी बनता है। किससे बनता है भाई, किससे बनता है? क्रोमियम स्टील से भी बनता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो एच ए जेड का मतलब क्या होता है दोस्त? एच ए जेड का मतलब देखो हिंदी में आपको नहीं समझ में आ रहा होगा, लेकिन यहाँ पे देखो हीलियम अरेस्टेड फील्ड गलत है, हीटेड एरिया एरिया गलत है, हीट एफेक्टेड जोन क्या सही है दोस्त? Heat affected zone. H A Z का मतलब क्या होता है? हीट एफेक्टेड जोन, और ये किससे संबंधित है? ये संबंधित है भैया वेल्डिंग से, ठीक है। ये संबंधित है आपका किससे? ये संबंधित है आपका वेल्डिंग से। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है कर्तन प्रचालन के लिए सबसे उपयुक्त ज्वाला है, यानी कि the most suitable flame for cutting operation. Simple सा प्रश्न है, अगर आपको क्या करना होता है दोस्त, कटिंग ऑपरेशन करना होता है, तो कटिंग ऑपरेशन में सबसे जो है सबसे बेहतरीन जो फ्लेम होती है वो कौन सी होती है? वो आपकी ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम। यहां पर कर लो, ऑक्सीडाइजिंग जो फ्लेम है वो आपकी क्या होती है, गैस कटिंग के लिए सबसे बेहतरीन होती है। टेम्परेचर कितना तक जनरेट हो सकता है? तो मैक्सिमम 3480 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, इससे कम ही होता है, लेकिन ये मैक्सिमम है, 3300 के आसपास जो है होता है। लेकिन अगर तीनों फ्लेम का कंपैरिजन करें, जैसे कि आपकी पहली हो गई कार्बोराइजिंग फ्लेम, दूसरी हो गई आपकी न्यूट्रल फ्लेम और तीसरी हो गई आपकी ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम। अगर इन तीनों, तीनों फ्लेम्स का क्या करें दोस्त, कंपैरिजन करें, तो सबसे ज्यादा टेम्परेचर किसमें जनरेट होगा? सबसे ज्यादा जो टेम्परेचर है वो आपका ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में ही क्या होगा, जनरेट होगा।
अब देखो गैस कटिंग में तो इसका उपयोग किया ही जाता है, एक ऐसा मटेरियल भी आपसे परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है कि बताओ भाई किस मटेरियल की वेल्डिंग के लिए, क्योंकि गैस वेल्डिंग है ना, कार्बोराइजिंग फ्लेम, ये जो आपकी न्यूट्रल फ्लेम है गैस वेल्डिंग में ही प्रयोग की जाएगी। वो तो ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम का एक एक्स्ट्रा पर्पज ये है कि इसको हम लोग उपयोग कर लेते हैं किसमें, गैस कटिंग में। लेकिन ये बताओ, चलिए ये बताओ वेल्डिंग में भी, एक धातु की वेल्डिंग में भी प्रयोग होती है, कौन सी धातु में भैया? तो आप क्या बताओगे, क्या बताओगे दोस्त? ब्रास की वेल्डिंग में, ब्रास यानी कि पीतल, ब्रास की वेल्डिंग में पीतल की वेल्डिंग। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ा जाए। वेल्डिंग से जुड़े जो कुछ तथ्य हैं, पिछले जो एक दो क्लासेस हुई हैं हमारी, उसमें मैं आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं, इस वजह से बहुत ज्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूं। नहीं भैया, कौन आपको बता दिया दोस्त, सच कटिंग के लिए न्यूट्रल फ्लेम कभी नहीं होगा दोस्त, कभी नहीं होगा। कटिंग के लिए आप उसको करेक्ट करिए कॉन्सेप्ट, कटिंग के लिए न्यूट्रल फ्लेम कभी प्रयोग नहीं होता भैया। कटिंग के लिए क्या प्रयोग होता है? ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम ही प्रयोग होता है। आप इसको करेक्ट कर लो दोस्त, ठीक है। हाँ, ब्रास एंड ब्रॉन्ज दोनों होगा दोस्त। सर आप कहाँ से क्लास लेते हैं? भैया प्रयागराज से क्लास लेते हैं। प्रयागराज एक जिला है दोस्त उत्तर प्रदेश का, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, वैसे तो आप सभी अपने अपने जिले को मानते होंगे कि बेहतरीन है, लेकिन हमारा जिला सच में बेहतरीन है। प्रयागराज एक जिला है, पहले इसका नाम इलाहाबाद था, लेकिन उत्तर प्रदेश के जो माननीय मुख्यमंत्री आदित्य योगीनाथ जी हैं, उन्होंने इसका नाम बदलकर, जो इसका बहुत पुराना नाम था, यानी कि अकबर के शासनकाल में जब अकबर ने इलाही धर्म चलाया, आपको पता होगा, आप हिस्ट्री पढ़ते होंगे, इलाही धर्म चलाया तो इसका नाम उसने उस धर्म के नाम पर इलाहाबाद रखा। उसके बाद इसका पिछला नाम क्या था? प्रयागराज था, और इसी को हम लोग क्या कहते थे भाई? तीर्थराज प्रयागराज। ठीक है, तीर्थराज प्रयागराज। जैसे कि आपको पता है पूरे भारत में चार जगह कुंभ मेला लगता है। कुंभ मेला सुने होंगे आप, किसी भी स्टेट से हो, चार जगह जो है दोस्त कुंभ मेला। जैसे कि आप उड़ीसा के नहीं हो, लेकिन फिर भी उड़ीसा की जो वो रथ यात्रा है सूर्य भगवान वाली होती है, उसको जानते होंगे। उसी तरीके से पूरे भारत में चार जगह कुंभ मेला लगता है, जैसे कि एक उज्जैन में लगता है, एक आपका प्रयागराज में लगता है। तो प्रयागराज जो चार स्थानों में से एक है जहां पर कुंभ मेले का आयोजन होता है। 2019 में कुंभ मेले का आयोजन हुआ था, अब आगे कब होगा? 2025 में। ठीक है दोस्त, चलिए चलिए पढ़ा है दोस्त, चलो बहुत अच्छी बात है, शानदार। अब देखिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, दूषित ढलवा लोहा में सामान्यतः वेल्डिंग की जाती है, यानी कि जो आपका डस्टी नहीं होगा, यहाँ पे आप ग्रे लिख लो, ग्रे कास्ट आयरन ज्यादा सही होगा। जो ग्रे कास्ट आयरन है जिसे हम लोग धूसर या दूषित ढलवा लोहा भी बोलते हैं, उसकी जो वेल्डिंग की जाती है दोस्त गैस वेल्डिंग से की जाती है। अब देखो जो कास्ट आयरन होता है, सबसे पहले क्या बताऊं यार, कास्ट आयरन से सारा कुछ पहले बता चुका हूं आपको। कास्ट आयरन में देखो क्या होगा, होगा जो आपका कास्ट आयरन होता है इसमें क्या होता है दोस्त, कार्बन का जो प्रतिशत है, कार्बन प्रतिशत बताओ कहां से कहां तक हो सकता है। तो देखो कहां से कहां तक हो सकता है, दो प्रतिशत से लेकर 4.67 प्रतिशत तक। कहां तक दोस्त, दो प्रतिशत से लेकर 4.67 प्रतिशत तक। इसका जो गुण है, इसकी जो प्रॉपर्टी है वो क्या है भाई, कि ये क्या होता है, बहुत ही भंगुर होता है, यानी कि ब्रिटल होता है। तो कंप्रेसिव लोड तो थोड़ा बहुत सहन कर लेता है, जो कास्ट आयरन की कंप्रेसिव लोड को सहन करने की कैपेसिटी होती है वो क्या होती है, हाई। लेकिन टेंसाइल लोड या इंपैक्ट यानी कि तनन, तनन जो बल है इस पर अगर टेंसाइल फोर्स लगाओगे तो टूट जाएगा, या अगर इस पे आप कोई शॉक लगाओगे यानी कि झटके अगर इस पे लगेंगे तो ये टूट जाएगा। तो इसकी प्रॉपर्टी है ब्रिटल होता है, और इसीलिए इसका उपयोग कहीं ऐसे जगह पर किसी मशीन पार्ट में जहां पर टेंसाइल लोड पड़ रहा हो या जहां पर शॉक पड़ रहा हो, झटके पड़ रहे हो, वहां पर नहीं किया जाता है। ठीक है, तो गैस वेल्डिंग की जाती है किस पर, गैस वेल्डिंग की जाती है दूषित ढलवा लोहा। ठीक है, चलो भाई शानदार दोस्त, शानदार। हाँ भाई बिल्कुल आना दोस्त। कुंभ मेला अब 2025 में आएगा। माघ मेला तो हर साल लगता है, लेकिन कुंभ मेला अब कब लगेगा, 2025 में। और योगी आदित्यनाथ जी का जो है प्रधानमंत्री कार्यकाल, ओ मुख्यमंत्री कार्यकाल उस समय रहेगा। तो आप लोग को पता है, जो लोग योगी आदित्यनाथ को जानते हैं तो बेहतरीन तरीके से जो है वो आयोजन हो रहा होगा, आप लोग जरूर आइएगा। ठीक है, चलिए, टेंसाइल फोर्स नहीं लेता है, बिल्कुल सही है दोस्त, टेंसाइल फोर्स नहीं लेता है। राज शिवा ने लिखा 600 न्यूटन पर सेंटीमीटर स्क्वायर। यार ये टन में मैंने पढ़ा था, न्यूटन वाला तो मुझे अभी नहीं याद आ रहा है। ठीक है, 6000 न्यूटन वाला भी मुझे नहीं याद आ रहा है। अगला देखिए, किस वेल्डिंग में दोनों इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रोड किसके बने होते हैं दोस्त? किसके बने होते हैं? तांबे के बने होते हैं, यानी कि किसके बने होते हैं? कॉपर के बने होते हैं। तो बताओ सबसे पहला क्या है? प्रतिरोध वेल्डिंग में। गैस वेल्डिंग में तो इलेक्ट्रोड प्रयोग ही नहीं होगा। थर्मिट वेल्डिंग में रासायनिक केमिकल रिएक्शन वेल्डिंग है, इलेक्ट्रोड प्रयोग ही नहीं होगा। मिग वेल्डिंग में जो प्रयोग होगा वो कैसा होगा? कंज्यूमेबल होगा। कैसा होगा दोस्त? कंज्यूमेबल। और आपका जो बेस मेटल होगा उसी मेटल का बना होगा। बेस मेटल या उसी को क्या बोलते हैं हम लोग? पेरेंट मेटल बोलते हैं, उसका क्या होगा? बना होगा। प्रतिरोध वेल्डिंग में जो इलेक्ट्रोड है वो कॉपर का बना होता है, क्योंकि कॉपर जो है इलेक्ट्रिसिटी और हीट दोनों का क्या होता है? अच्छा सुचालक होता है, यानी कि अच्छा कंडक्टिव मटेरियल होता है। तो इसी का उपयोग किसमें किया जाता है? प्रतिरोध वेल्डिंग में। प्रतिरोध वेल्डिंग में देखो क्या होता है, किस तरीके से वेल्डिंग होती है। भाई प्रतिरोध वेल्डिंग करने के लिए हमको क्या चाहिए दोस्त? हीट चाहिए, हीट चाहिए। और यहाँ पर जैसे इसके नाम से स्पष्ट है हमको क्या चाहिए? प्रतिरोध चाहिए। तो H इक्वल टू क्या होता है? आई स्क्वायर आर टी, ठीक है। H इक्वल टू एक फार्मूला होता है आई स्क्वायर आर टी, जहां पर H क्या है दोस्त? हीट है। यानी कि जो करंट है अगर आप उसको जितना ज्यादा बढ़ा दोगे तो हीट ज्यादा जनरेट होगी। रेजिस्टेंस जितना ज्यादा होगा दोनों प्लेटों के बीच, हीट उतनी ज्यादा जनरेट होगी। और T आपका क्या है? टाइम है, यानी कि जितने अधिक समय तक आप धारा का प्रवाह करोगे उतनी ज्यादा क्या होगी दोस्त? हीट जनरेट होगी। तो ये फार्मूले के आधार पर हमारा जो है प्रतिरोध वेल्डिंग वो कार्य करता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। बताइए निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया एक संगलन प्रक्रिया नहीं है, यानी कि which of the following process is not a fusion process. Welding जो होता है दो भागों में बांटते हैं, एक होता है हीट के आधार पर, मैंने आपको बताया है पीछे एक दो लेक्चर पहले बताया है दोस्त, इसलिए मैं नहीं बता रहा हूं आपको, ठीक है। देखो ये जब ये बोर्ड का टच जो है बहुत अच्छा है, कोई इस पे मच्छर या मक्खी भी बैठ जाता है तो वो तुरंत जो है वो अपना जो है बदल लेता है। वेल्डर के क्वेश्चन दोस्त मंडे से शुरू हो रहे हैं आपके। वेल्डर के क्वेश्चन मंडे से आपके शुरू हो रहे हैं, जो भी वेल्डर के बच्चे हैं वेल्डर के जो क्वेश्चन है, वेल्डर के एमसीक्यू मंडे से शुरू हो रहे हैं। सौरभ सर आपको वेल्डर का जो एमसीक्यू है वो करा रहे होंगे, ठीक है। सौरभ सर क्लासेज आपकी जो चलेगी वेल्डर एमसीक्यू की वो चलेगी एक बजे दोपहर में, क्योंकि अभी दोस्तों सुबह शाम में टाइम का मैनेजमेंट नहीं हो पा रहा है, टाइम स्लॉट नहीं मिल पा रहा है, क्योंकि सुबह में एप्लीकेशन पर भी क्लासेज रहती हैं, मेरी भी क्लासेज रहती हैं, फिर शाम को भी ऐप पर क्लासेज रहती हैं और रात को आपकी ये वाली क्लास रहती है। तो अभी उनकी क्लास दोपहर में चलेगी। वेल्डर चैप्टर यार बहुत सिंपल है दोस्त, कैसे ऊपर से जाता है, ठीक है। मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप कोर्स नहीं ज्वाइन करना चाहते, फिटर पर पड़ा है पूरा पचास लेक्चर का, पचास लेक्चर का फिटर का जो है पूरा कोर्स यूट्यूब पर पड़ा हुआ है, आप उसको देखिए। उसमें वेल्डर मैंने पढ़ाया है सात से आठ लेक्चर, सात से आठ लेक्चर पढ़ाया है दोस्त वेल्डिंग, सिर्फ वेल्डिंग सात से आठ लेक्चर पढ़ाया है। वेल्डर की मेरी मैराथन है साढ़े तीन घंटे की, उसको देखिए, आपको सब क्लियर होगा। आप देखेंगे तो क्लियर क्यों नहीं होगा। चलिए, डीआरडीओ का रिजल्ट यार आना तो चाहिए अब दो तीन दिन में, आज ग्यारह तारीख हो गई, पंद्रह तक उम्मीद जताई जा रही थी कि आ जाएगा। तो देखो भाई, गैस वेल्डिंग में आप मेटल को पिघलाते हो तो ये तो है, आर्क वेल्डिंग भी है, थर्मिट वेल्डिंग भी है, प्रतिरोध वेल्डिंग नहीं, क्योंकि इसमें फ्यूजन मतलब क्या, एकदम मेल्ट कर देना। लेकिन इसमें क्या करते हैं प्रतिरोध वेल्डिंग में, गर्म तो करते हैं, हीट तो करते हैं, लेकिन एकदम पूरी तरीके से फ्यूजन नहीं करते, उसका मेल्ट नहीं करते। तो ये आपका प्रतिरोध वेल्डिंग हो जाएगा। प्रतिरोध वेल्डिंग कई प्रकार का होता है, स्पॉट वेल्डिंग होता है, बट वेल्डिंग होता है, फ्लैश बट वेल्डिंग होता है, सीम वेल्डिंग होता है, और क्या होता है भाई बताइए, प्रोजेक्शन वेल्डिंग होता है। अगला है आपका ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग उपकरण का उपयोग करने से पहले रिसाव की जांच, यानी कि अब ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग में एक ऑक्सीजन गैस का सिलेंडर होगा, एक क्या होगा, एक आपका एसिटिलीन गैस का सिलेंडर होगा। यही सिलेंडर से रंग आपसे जो है पूछा जाता है कि जो एसिटिलीन गैस का सिलेंडर होगा, जो एसिटिलीन गैस का सिलेंडर होगा उसका रंग कैसा होगा दोस्त, मैरून होगा। और जो ऑक्सीजन का सिलेंडर होगा उसका रंग कैसा होगा, काला होगा। अच्छा मैं आपसे कहूं कि जब आप खोलोगे वाल्व को तो पहले किस गैस का वाल्व खोलोगे बताओ, पहले ऑक्सीजन खोलोगे कि पहले एसिटिलीन खोलोगे? और मैं पूछूं कि भाई बंद करोगे किस गैस का वाल्व पहले बंद करोगे, पहले एसिटिलीन का बंद करोगे कि पहले ऑक्सीजन का बंद करोगे? ये बहुत ही जानदार प्रश्न है, आपसे पूछा जाता है। ठीक है, तो इसके लिए किस प्रकार का द्रव इस्तेमाल किया जाएगा, तो भाई लीकेज का आपको जो है पता लगाना है, तो ऑप्शन डी आपका हो जाएगा, डी हो जाएगा साबुन युक्त पानी यानी कि सोपी वाटर या सोप सॉल्यूशन आपका हो जाएगा। रिसाव की जांच करने के लिए सोप सॉल्यूशन का प्रयोग किया जाता है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा युग सही सुमेलित है? तो देखो भाई जो जिंक फास्फाइड है वो चूहे का क्या होता है, विष होता है, यही वाला क्या है, सुमेलित है। तो बाकी को याद रखने की जरूरत नहीं है। क्या है भाई, जिंक फास्फाइड क्या है, चूहे का विष होता है। वैसे यार मुझे ये भी सही लग रहा है क्योंकि जो जिंक का ऑक्साइड होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फिलास्फर बुल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, फिलास्फर बुल। सिल्वर क्लोराइड क्या होता है, कृत्रिम वर्षा। यार इसमें तो मुझे सही सही सभी सही लग रहा है यार। ठीक है, बताओ इसमें बताइए भाई, एक बार क्लियर करिए आप लोग।
हाँ बिल्कुल सही है ब्रिजेश डीएमआरसी, आपका उत्तर सही है दोस्त। जो पिछला प्रश्न मैंने पूछा कि एसिटिलीन गैस के सिलेंडर को ही, एसिटिलीन गैस का जो सिलेंडर का वाल्व है, एसिटिलीन गैस के सिलेंडर के वाल्व को पहले खोलते हैं, पहले खोलते हैं और उसके बाद जो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन गैस का सिलेंडर है उसका वाल्व खोलते हैं। तो और बंद भी पहले, पहले करते हैं, एसिटिलीन गैस को पहले खोलते हैं और पहले बंद भी करते हैं। जब हमारी वेल्डिंग हो जाती है तो गैस निकल रही है जो वाल्व से, उसको बंद करेंगे ना। तो पहले एसिटिलीन गैस के सिलेंडर का वाल्व खोलेंगे भी और बंद करते समय भी पहले उसी को बंद करेंगे। ठीक है भाई, बहुत शानदार। चलिए देखो यार, इस प्रश्न में तो मुझे सही, ये सारे ऑप्शन सही लग रहे हैं, क्योंकि जेड एन ओ जो जिंक ऑक्साइड होता है, इसी को हम लोग फिलास्फर बुल बोलते हैं। सिल्वर क्लोराइड एजीसीएल आपने कहीं ना कहीं पढ़ा होगा, कृत्रिम वर्षा के लिए जिम्मेदार होता है। ठीक है, तो मुझे तो यार इसमें से तीन ऑप्शन दोस्त सही लग रहे हैं। ठीक है, तीन ऑप्शन, बाकी आप चेक करके बताना कि आपको इसमें से कौन सा जो ऑप्शन है वो सही या कौन सा ऑप्शन गलत लग रहा है। डीएमआरसी की वैकेंसी दोस्त बिल्कुल आने की संभावना है। डीएमआरसी में काफी दिनों से वैकेंसी नहीं आई है, लेकिन भाई जब तक आ ना जाए, मैंने एक वीडियो भी बनाया था कि इस साल कौन सी वैकेंसी आ सकती है ITI वाले बच्चों के लिए, आप उसको देख लीजिएगा। लेकिन अब हम लोग क्या कर सकते हैं, कंफर्म डेट आपको नहीं बता सकते, कंफर्म डेट नहीं बता सकते कि कब आएगा। अब आ जाए दोस्त तो बहुत अच्छी बात है, आप अपनी तैयारी करते रहो, ट्रेड का, ट्रेड को मजबूत रखो। जो अभी वैकेंसी है एनपीसीआईएल में, सेल में, बीआरओ में, जो भी वैकेंसी अभी है उसमें अपनी तैयारी को जारी रखो। जब वैकेंसी आएगी डीएमआरसी की तो ये आपके लिए बहुत अच्छी बात हो जाएगी। ठीक है, चलिए चलिए आगे क्या है, match the following list, match the following list. तो हम लोग इसको मैच करते हैं दोस्त। सबसे पहले देखो जो ड्राई है, ड्राई से आप पकड़ लो किसको, dry soluble low viscosity oil, यानी कि बहुत लो विस्कोसिटी ऑयल है या ड्राई। आप क्या कर रहे हो, मशीनिंग के देखो कर रहे हो, मशीनिंग से पूछा है तो ड्राई मशीनिंग आप किसकी करते हो, कास्ट आयरन की, यानी कि पहला वाला जो ए वाला है ये किससे मैच हो जाएगा, कास्ट आयरन से। अगला देखिए आपका सॉल्यूबल ऑयल या जो इमल्सन होता है वो किसमें प्रयोग किया जाता है, आप कहोगे माइल्ड स्टील में। हाई कंसंट्रेटेड सॉल्यूबल ऑयल किसके लिए, टाइटेनियम एंड टाइटेनियम एलॉय के लिए। और केरोसिन किसके लिए दोस्त, ब्रास या ब्रांज के लिए। और केरोसिन आपका एल्यूमिनियम के लिए भी प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर आप क्या लिख लो, एल्यूमिनियम भी आप यहाँ पर लिख लो। ठीक है भाई, चलिए चलिए दोस्त आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है, सीसा निम्न अयस्क से निकाला जाता है, यानी कि जो लेड है वो किस अयस्क से किस ओर से निकाला जाता है? तो आप कहोगे किससे निकाला जाता है दोस्त? गैलेना से। और बताओ अगर आपको कोई पता है तो इसमें से। हाँ भैया कल क्लास होगी एप्लीकेशन पर, बिल्कुल क्लास होगी कल, ठीक है। गैलेना हो गया और क्या हो गया दोस्त? सीरूसाइट हो गया, गैलेना हो गया और आपका क्या हो गया? सीरूसाइट। इससे आपका क्या निकाला जाता है? जो सीसा है वो आपका निकाला जाता है। अगला है, रासायनिक अपक्रिया द्वारा लौह अयस्क को कच्चे लोहे में परिवर्तित करने की प्रक्रिया को किस नाम से जानते हैं? बहुत ही देखो दोस्तों सिंपल सिंपल प्रश्न है। मैंने आपसे पहले भी कहा है कि लगभग 25 से 30 क्लास मैं बेसिक की कराने के बाद कुछ एडवांस प्रश्न लाऊंगा, कुछ आपकी 7 से 10 जो क्लासेस हैं वो मैं आपकी एडवांस लाऊंगा, जैसे कि इसरो के लेवल पर जो प्रश्न, यहाँ पर भी इसरो में प्रीवियस ईयर परीक्षा में पूछे गए प्रश्न हैं, लेकिन 8 से 10 क्लास जो भी 25-30 क्लास हमारी हो जाएगी उसके बाद मैं जो 8 से 10 क्लास लाऊंगा वो एक स्टैंडर्ड लेवल की क्वेश्चंस की लाऊंगा, तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। लो से हाई लेवल तक आपकी तैयारी जो है अच्छी हो जाएगी। तो रासायनिक अपक्रिया में जब आप किसी आयरन ओर को, लौह अयस्क को किसमें परिवर्तित करते हो, कच्चे आयरन में या पिग आयरन में, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्त? स्मेल्टिंग बोलते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। What is the order of temperature of heat produce in electric arc furnace? जो इलेक्ट्रिक आर्क फर्नेस होती है, इलेक्ट्रिक भट्टी होती है, उसमें जो टेम्परेचर जनरेट होता है भैया वो कितना होता है? ठीक है, टेम्परेचर कितना होता है? साइंस के क्वेश्चन है जी ये तो। हाँ भैया ये साइंस के क्वेश्चन है, तो आप अगर फिटर मशीनिस्ट टर्नर के हो तो क्यों देख रहे हो भैया? ठीक है, ये कौन सा क्वेश्चन है? ये कौन सा क्वेश्चन है भैया? कौन सा साइंस का क्वेश्चन है? चलो साइंस का क्वेश्चन है, कोई बात नहीं दोस्त, गलती हो गई, ठीक है। पहले एक बार जाके अपना जो सिलेबस है मेरे भाई मेरे दोस्त, एक बार अपना सिलेबस देख लेना, फिटर का सिलेबस क्या है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पिट फर्नेस का अन्य नाम क्या होता है? तो पिट फर्नेस का नाम अन्य नाम क्रूसिबल फर्नेस होता है, और इसमें क्या बनाई जाती है दोस्त? स्टील का जो है ज्यादातर निर्माण किया जाता है। क्यूपोला फर्नेस में आप क्या कहोगे? क्यूपोला फर्नेस में आपका कास्ट आयरन का। इंडक्शन फर्नेस मुझे नहीं पता दोस्त। और आर्क फर्नेस में भी आप क्या करते हो, मैं स्मेल्टिंग का काम करते हो, कोई भी धातु है उसको पिघलाने का काम करते हो। और आर्क फर्नेस में आपने, मैंने आपको बताया 6000 से 7000 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ें कि हार्डनिंग के बाद क्या होता है, तो हार्डनिंग के बाद दोस्त, हार्डनिंग के बाद जो है क्या होता है, आपका जो मटेरियल है वो भंगुर हो जाता है और ज्यादातर आपके जो कार्य है उसके लिए अनुपयुक्त हो जाता है। तो इस भंगुरता को क्या करने के लिए, इस ब्रिटलनेस को खत्म करने के लिए हम लोग क्या करते हैं दोस्त, टेम्परिंग करते हैं। टेम्परिंग को हिंदी में बोलते हैं पायनीकरण, ठीक है। टेम्परिंग को क्या बोलते हैं दोस्त, पायनीकरण बोलते हैं। चलिए आज का लास्ट प्रश्न है, जब इस्पात को गर्म किया जाए तापमान 723 डिग्री सेंटीग्रेड से, तो ढांचे में क्या होता है, परिवर्तन शुरू होता है। और जब ये ढांचा पूरी तरीके से नए ढांचे में परिवर्तित हो जाता है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं दोस्त, आस्टेनाइट कहते हैं। क्या कहते हैं, आस्टेनाइट कहते हैं। तो दोस्तों थोड़ा सा जो है आज क्लास छोटी है, बहुत ज्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं किया हूं, ठीक है, क्योंकि पिछले क्लासेस में एक्सप्लेनेशन कर दिया था बहुत ज्यादा, और जो आज प्रश्न थे वो जो है उसी से संबंधित थे। तो अगर आपने पिछली क्लास नहीं देखी, पिछली क्लास हमारी एक एक घंटे की है, पिछली क्लासेस अगर आपने नहीं देखी तो देखिएगा, वहां पे बेहतरीन एक्सप्लेनेशन किया गया है। कल हमारा ऑफ रहेगा दोस्त, तो मंडे को हम लोग फिर मिलेंगे नए प्रश्नों की एक श्रृंखला के साथ। उम्मीद करता हूं क्लास आपको पसंद आई होगी दोस्त, अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो क्लास को एक बार लाइक जरूर कर देना, शेयर जरूर कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया भाई तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए प्रश्नों की एक श्रृंखला के साथ। क्लास से जुड़ने के लिए आप सभी भाइयों, सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद।